हेलो गाइस मेरा नाम है अर्पित और आप देख रहे हैं जो आपकी जानकरी यूट्यूब चैनल तो गाइस आज हम बात करने जा रहे हैं असाम पुलिस सव इंस्पेक्टर की भरती के बारे में जो 2021 में निकली गई है और इसकी जो परिक्षा है वो अगले साल 2022 में देखने क को मिलेगी तो आज इस वीडियो में आप जानेंगे कि इसकी इंपोर्टेंट डेट्स क्या रखी गई है इसकी सेलरी कितनी होगी इसका क्वालिफिकेशन सेलेक्शन प्रोसेस एक्जाइम पैटेन फीज मेडिकल टेस्ट पीस्ट और पीटी टेस्ट एज लिमेट डॉक्मे अब अगर इसकी इंपोर्टेंट डेट को नजर डाले तो आप देख सकते हैं कि इसकी जो एप्लिकेशन फॉर्म है वो 10 डिसम्बर 2021 से शुरू हो जाएंगे और एप्लिकेशन एंड होगी नाइन जैन 2022 में दोस्तों अभी इसकी एक्जाम डेट कोई भी नहीं आई है अब इसकी एक्लिकेशन फीस देखए तो यहाँ पर किसी भी क्रेटरी के लिए कोई भी एक्लिकेशन फीस नहीं रखी गई है herb इसकी एज्ञ मीजञेज यहाँ अर्ड काई इसकी इसकी वारे बारे बात कर रहे तो यहाँं पर आप देख सकते के के ड कैंडिट मुस्त 해도 प्लस इसके साथ आपको ग्रेट भी दिया जाएगा जो 8700 रुपे का होगा और साथ ही जो बाकी अलाउंसेस होंगे वो भी आपको मिलेंगे अब अगर इसकी सेलेक्शन प्रोसेस देखे तो यहां पर आप देख सकते हैं कि पहला आपका रेटिन टेस्ट होगा उसके पीस्ट सब्सक्राइब आपको तीन घंडे का समय दिया जाएगा और यह जो टेस्ट होगा यह ओमार शीर्ट प्रोसेस देख सकते हैं कि इसके अंदे जो टेस्ट होगा वो थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है पहला आपका लॉजिकल रीजनिंग एप्टिट्यूट और कॉंप शीट पर होगा मतलब ऑफलाइन होगा और हंडेड मार्क्स का रखा गया है नेगेटिव मार्किंग के बात करें तो यहां पर वन सेकेंड की नेगेटिव मार्किंग रखी गया और एक कोश्चन का एक मार्क्स दिया जाएगा तो अगर हम इसके फिजिकल स्टेंडर्ट टे होंगे मेल्स और ट्रंसजेंडर के उनके लिए 162.56 cm के हाइट होनी चाहिए और फिमेल्स के लिए 154.94 cm के हाइट होनी चाहिए और सेकेंड अगर स्ट और स्ट और स्ट पी एच वाले जितने भी लोग होंगे उनकी यहां पर हाइट रखी गई है 162.02 cm की और फिमेल्स के लिए 152.40 cm की महीं अगर चेस्ट की बात करें तो यहां पर देख सकते के जितने भी के लोग होंगे उनकी यहां पर चेस्ट मांगा गया नार्मल पर अर। है इस अब क्याने प्रमान के घृद होना चाहिए तक अत्यस्ट की बात करें तो यहां पर फिजिकल के जाएंगे इस इन लिए जिसके पहली रेस होगी तो इस में अगर मेल केंड़ेट की बात करें तो यहां पे 1600 मीटर की रेस होगी जिसके लिए टाइम डिया गया है और दूसरी तरफ फीमेल कंड़िट की बात तो उनके लिए 800 मीटर की रख्ऴ यह जिसके लिए ताइम आपको 240 seconds का दिया जाएगा और एक बात और मैं बता दूँ कि award marks for 16 meter race रखा गया यहाँ पर मतलब कि अगर कोई भी male candidate होगा उसने 300 seconds के अंदर या फिर 300 seconds में race complete करी तो उनको 20 marks दिये जाएगे और अगर आपने 450 seconds के अंदर race complete करी है तो आपको 10 marks दिये जाएगे वहीं पर females के लिए अगर उन लोग ने 160 seconds के अंदर या फिर 160 से कम के अंदर race complete करी तो उनको 20 marks मिलेंगे और वहीं पर 240 seconds अगर उन लोग ने time लगाया तो उनको 10 marks मिलेंगे और इसके बार आपकी long jump होगी जहाँ पर long jump में देख सकते हैं आप males और transgender candidate को 335 cm की long jump करनी होगी minimum वहीं females को 244 cm की minimum long jump रख करनी होगी यहाँ पर भी दोस्तों आवार्ड marks रखे गए long jump के लिए males और female दोनों के लिए तो अगर males के आवार्ड marks की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं 435 cm jump you get 10 marks and वहीं पर दूसरी तरह अगर for 500 cm jump you get 20 marks और females की अगर बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं 244 cm jump you get 10 marks and वहीं पर 389 cm jump you will get 20 marks तो इन सब के बाद आपका medical test होगा जहां पर आपके mentally or physically health check-up किये जाएंगे थोड़े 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 test होगे उसके बाद आपका eyesight देखा जाएगा जो कि छे बाद छे होना चाहिए और बाकी इसमें relaxation भी रखा गया है तो दोस्तों अब बात करें कि question paper जो written exam होगा वो किन-किन languages में आएगा तो यहाँ पर जो written exam होगा वो असामी language में होगा बोरू language में होगा बंगाली language में होगा और इंग्लिश लेंग्विज में आएगा तो दोस्तों यह थी सारी detail असाम पुलिस सब इंस्पेक्टर SI की भरती के बारे में जो कि नवंबर में नोटिफिकेशन इसकी आनी थी पर अब डिसंबर में इसकी notification आ और इसके अलावा अगर आप previous question paper ढूंटे है job के तो आप हमारी website www.hindiaudience.com पे जाके visit कर सकते को कि वहां पे बहुत सी job के हम लोग ने previous paper upload कर रखे हैं तो दोस्तों यह थी सारी updates अगर आपका jobs related कोई भी question है तो आप हमें comment section में पूछ सकते हैं और अगर आपको हमारी information and subscribe करें and तब तक के लिए all the best for your further examination. Thank you.